नमस्कार दोस्तों, मैं शिशपाल मलिक स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel today farming zone पे। दोस्तों, आज की वीडियो सभी किसानों और सभी पशुपालक भाइयों के लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं जो सरकारी स्कीम के बारे में आपको बताने जा रहा हूं, उसका नाम है pradhanmantri kisan tractor yojana 2022, जिसके तहत 90% सब्सिडी आपको ट्रैक्टर लेने पर दी जाती है। तो आप चाहे किसान हो या पशुपालक हो, दोनों ही इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि जो पशुपालक होते हैं, यानी कि जो pashupalan का व्यवसाय है, वो भी कृषि के व्यवसाय में ही आता है, तो दोनों को ही किसान कहा जाता है। तो सभी किसान भाई और सभी पशुपालक भाई इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। 90% सब्सिडी आप एक ट्रैक्टर लेने पर पा सकते हैं सरकार की तरफ से। तो ये बहुत ही शानदार सरकार की तरफ से किसान भाइयों को योजना दी जा रही है। तो pradhanmantri kisan tractor yojana क्या है, इसका क्या लाभ है, किन किन किसानों को इसका लाभ मिलेगा, क्या क्या इसकी पात्रता है, कहाँ पर और कैसे आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, online और ऑफलाइन दोनों प्रकार के आवेदन इसके लिए जारी किए गए हैं। तो इस योजना की और भी क्या डिटेल्स है, किन किन राज्यों में ये योजना अभी शुरू हो चुकी है और किन किन राज्यों में अभी शुरू होने वाली है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि हर एक स्टेट में ये जो सब्सिडी pradhanmantri kisan yojana पर दी जा रही है 90%, वो हर एक स्टेट में अलग-अलग है। किसी में 50% है, किसी में 60% है, किसी में 70-80, तो किसी में 90। तो कौन से स्टेट में कितने परसेंट सब्सिडी सरकार की तरफ से दी जा रही है वो भी आपको बताऊंगा, क्योंकि इसमें कुछ परसेंट सब्सिडी केंद्र सरकार की तरफ से दी जा रही है और कुछ परसेंट राज्य सरकार की तरफ से। तो कौन से राज्य में कितनी सब्सिडी दी जा रही है वो सब बताऊंगा। पूरी डिटेल्स, कंप्लीट डिटेल्स इस योजना की मैं आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो पहले तो अपने सभी भाइयों से यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरी देखा करें और पूरा लाभ लिया करें। और दूसरी एक और रिक्वेस्ट मैं अपने भाइयों से करना चाहता हूं कि जो भी मेरे भाई इस चैनल पर पहली बार आए हैं या पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं, वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर ले, ताकि हमारी आगे आने वाली सभी वीडियो सीधे आपके पास पहुंच जाए और आप सबसे पहले उन्हें देखकर उनसे फ़ायदा उठा सके। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि हम रोज़ाना कोई ना कोई ऐसी सरकारी योजना के बारे में इस चैनल पर वीडियो लेकर आते रहते हैं, जिससे किसान भाइयों और पशुपालक भाइयों को बहुत सारा फ़ायदा होता है। और साथ ही किसान भाइयों को और पशुपालक भाइयों को जो सरकार की स्कीमें हैं और उनसे होने वाले जो फ़ायदे हैं उनका भी पता चलता रहता है और सरकारी स्कीमों से सभी भाई अपडेट होते रहते हैं। तो इसलिए एक बार फिर से कहता हूँ, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और बेल का बटन जो है उसको भी दबाकर ऑल पर ज़रूर सेट कर ले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप गूगल पर pradhanmantri kisan tractor yojana लिखते हैं तो आपके सामने ये पेज आएगा और अगर आप इसमें जो पहला लिंक है उस पर क्लिक करते हैं तो जो pradhanmantri kisan tractor yojana 2022 है उसके बारे में संपूर्ण डिटेल्स ओपन होके आ जाएगी कि ये pradhanmantri kisan tractor yojana सरकार द्वारा क्यों शुरू की गई है, इसके क्या फ़ायदे हैं, इसकी क्या पात्रता है, वो संपूर्ण डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। दोस्तों, सबसे पहले तो यही सवाल आता है कि पीएम किसान ट्रैक्टर योजना 2022 सरकार द्वारा क्यों चलाई जा रही है। किसान भाइयों हेतु प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कई योजनाओं को चलाया जा रहा है। किसान सम्मान निधि योजना, किसान मानधन योजना समेत कई योजनाएं किसानों के हित में चलाई जा रही हैं। डिजिटल इंडिया के तहत online माध्यम से इन किसान योजनाओं से जुड़ा लाभ सीधे किसान के खाते में पहुंचा दिया जाता है। खेती करने में किसानों को कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े, इसका ध्यान भी सरकार द्वारा रखा जा रहा है। किसान कम कीमत में खेती के आधुनिक उपकरण खरीद पाए, इसके लिए भी केंद्र सरकार ने कई योजनाएं बनाई है, जिनमें से एक मुख्य योजना है pradhanmantri kisan tractor yojana। और ये दोस्तों वो कुछ सवाल हैं जो लोगों के मनों में उठ रहे हैं। जैसे पहला है कि पीएम किसान ट्रैक्टर योजना 2022 क्या है, pradhanmantri kisan tractor yojana का उद्देश्य क्या है, pradhanmantri kisan tractor yojana 2022 के लाभ क्या हैं, pradhanmantri kisan tractor yojana 2022 की पात्रता क्या है, पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के जो ज़रूरी दस्तावेज डॉक्यूमेंट्स इसमें ज़रूरत पड़ती है इसका लाभ लेने के लिए, इसके लिए आवेदन करने के लिए वो क्या हैं, पीएम किसान योजना का जो online रजिस्ट्रेशन है वो कैसे होता है, online आवेदन प्रक्रिया क्या है? pradhanmantri kisan tractor yojana की ऑफलाइन आवेदन प्रक्रिया क्या है? pradhanmantri kisan tractor yojana की online आवेदन प्रक्रिया 2021 वाली क्या थी? पीएम किसान ट्रैक्टर योजना online registration MP, Bihar और महाराष्ट्र में क्या है? तो ये बहुत सारे सवाल जो कि हमारे किसान भाइयों के मनों में उठ रहे हैं, उन सभी का जवाब इसी पेज पर मिलेगा जो मैं अभी आपको बताऊंगा। तो वीडियो ध्यान से और पूरी देखिए। तो सबसे पहले तो ये कि pradhanmantri kisan tractor yojana 2022 क्या है। pradhanmantri kisan tractor yojana देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा चलाई गई स्कीम है। इस योजना को वर्ष 2019 में शुरू किया गया था। सभी राज्यों के कृषक इस योजना का फ़ायदा उठा सकते हैं। योजना के माध्यम से किसान नया ट्रैक्टर 20% से 50% की सब्सिडी के साथ खरीद सकते हैं। किसी भी कंपनी का ट्रैक्टर इस योजना के अंतर्गत खरीदा जा सकता है। तो जैसा कि दोस्तों मैंने बताया था कि कुछ स्टेट में ये सब्सिडी 20% है, कुछ में 50 है, कुछ में 80-90 तक आपको ये सब्सिडी मिल सकती है। और कौन से स्टेट में कितनी सब्सिडी दी जाती है वो भी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले बात करते हैं कि इस योजना का उद्देश्य क्या है। जो प्रधानमंत्री ट्रैक्टर किसान योजना है उसका उद्देश्य क्या है। तो दोस्तों इसका उद्देश्य आप ये सामने देख सकते हैं कि देश के ज़्यादातर किसान कृषि पर आश्रित हैं, लेकिन इनमें से कुछ किसानों के पास खेती करने हेतु जम ज़रूरी यंत्रों का अभाव है। इस कारण से किसान अच्छी तरह से खेती नहीं कर पाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ट्रैक्टर खेती करने के लिए बेहद ही आवश्यक है। ट्रैक्टर की कीमत काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से छोटे जो किसान होते हैं वो इसे ख़रीद नहीं पाते हैं। तो ये जो pradhanmantri kisan tractor yojana है, इसका उद्देश्य यही है कि छोटे जो किसान हैं जो ट्रैक्टर नहीं खरीद पाते हैं उनको सब्सिडी पर ट्रैक्टर अवेलेबल कराया जाए। तो ये तो था दोस्तों कि इस योजना का उद्देश्य क्या है। अब सवाल आता है कि इस योजना के किसानों को फ़ायदा क्या है, लाभ क्या है। तो पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के माध्यम से किसान अपनी पसंद से किसी भी कंपनी का ट्रैक्टर खरीद सकता है। आधी कीमत में नया ट्रैक्टर खरीदा जा सकता है। सब्सिडी के साथ ऋण की सुविधा भी दी जाती है। योजना का लाभ देश के हर राज्य का किसान उठा सकता है। सभी राज्यों के किसानों के online आवेदन हेतु अलग-अलग वेबसाइट तैयार की गई है।
लाभार्थियों को इस स्कीम का रुपया डीबीटी द्वारा बैंक खाते में जमा करवा दिया जाता है। महिला किसानों को किसान ट्रैक्टर योजना की प्राथमिकता दी जाती है, उनको सबसे ज़्यादा सब्सिडी दी जाती है। महिलाओं को 90 परसेंट तक उन्हीं को दी जाती है दोस्तों। और अब आगे सवाल आता है दोस्तों कि इस योजना के लिए पात्रता क्या होती है, कौन-कौन से किसान इसका फ़ायदा ले सकते हैं। सिर्फ गरीब और सीमांत कृषक, छोटे-मोटे किसान ही इसका फ़ायदा ले सकते हैं, वही इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एक किसान सिर्फ एक ही ट्रैक्टर खरीदने के लिए पात्र है। अन्य किसी Krishi_yantra_subsidy_yojana से जुड़ा खेतीहर किसान इस ट्रैक्टर योजना के लिए पात्र नहीं होगा। आवेदनकर्ता की उम्र 18 वर्ष से ज़्यादा होनी चाहिए। आवेदन करने वाले किसान के पास अपने नाम पर कृषि योग्य ज़मीन होनी चाहिए। पीएम किसान ट्रैक्टर योजना से जुड़ने वाले व्यक्ति ने पिछले सात वर्षों में कोई ट्रैक्टर ना खरीदा हो, तो सिर्फ इस तरह के किसान ही इस योजना का लाभ ले सकते हैं। अब बात आती है दोस्तों की दस्तावेज क्या-क्या चाहिए इस योजना के लिए अप्लाई करने के लिए, डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो क्या-क्या लगेंगे। तो इसमें जो पहला डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो है आपका आधार कार्ड की एक कॉपी। दूसरा जो है वो है ज़मीन के दस्तावेज जैसे खसरा नंबर, खतौनी नंबर वगैरह। तीसरा आपका जो पहचान प्रमाण पत्र है उसकी एक कॉपी, आपका मोबाइल नंबर भी इसमें लगेगा। जो आपका बैंक खाता की जो पासबुक है उसकी भी एक कॉपी इसमें लगानी होगी और आपका एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी आपको इसमें अप्लाई करते समय लगाना होगा। तो ये थे ज़रूरी दस्तावेज़ या डॉक्यूमेंट्स जिनकी इसको अप्लाई करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो ये डॉक्यूमेंट्स आप हमेशा अपने साथ रखिए इसको अप्लाई करते समय। और अब बात आती है दोस्तों कि इस योजना के लिए हम अप्लाई कहाँ पर करें, आवेदन कहाँ पर करें, कैसे करें, online करें या ऑफलाइन करें। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि और यहाँ भी आप देख सकते हैं सामने कि इस योजना के लिए online और ऑफलाइन दोनों तरीके से आप आवेदन कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसके लिए ऑफलाइन आवेदन कैसे किया जा सकता है। तो किसान भाइयों, इस स्कीम के लिए ऑफलाइन आवेदन करने के लिए आपको क्या करना है, वो ये करना है कि किसान को सबसे पहले अपने नज़दीकी कृषि विभाग या फिर अपने नज़दीकी जन सेवा केंद्र जो सीएससी सेंटर होते हैं, जहाँ पर नौकरियों वगैरह के फार्म भरे जाते हैं, वहाँ पर जाना होगा। यहाँ जाने के बाद pradhanmantri kisan tractor yojana से जुड़ा आवेदन फार्म प्राप्त करें। आवेदन फार्म में पूछी गई सभी जानकारियाँ जैसे नाम, पता, फ़ोन नंबर आदि को ठीक तरीके से भरें। मांगे गए सभी दस्तावेजों की फ़ोटोकॉपी को आवेदन फार्म के साथ संलग्न कर दें और इसे जन सेवा केंद्र में ही जमा करा दें, या तो जिस भी कृषि विभाग में आप गए हैं वहां पर जमा करा दें और वहां से आप इसके बारे में और भी ज़्यादा डिटेल्स में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो अब बात आती है दोस्तों कि online आवेदन इसके लिए कैसे किया जा सकता है, इसके लिए online आवेदन की क्या प्रक्रिया है, तो वो भी मैं अभी आपको बता देता हूं दोस्तों। तो इसके लिए online आवेदन के लिए दोस्तों आपको जो काम करना वो ये है कि ये जो आप सामने स्टेटों की लिस्ट देख रहे हैं, जो कि पहले मध्य प्रदेश है, बिहार और जो गोवा वगैरह सभी मतलब स्टेटों की लिस्ट पहले दी गई है और उनके आगे जो online फार्म भरने का लिंक दिया गया है उस लिंक पर आप क्लिक करोगे तो इनका हर एक स्टेट का online आवेदन करने का जो फार्म है वो निकल कर सामने आ जाएगा। आपको उसमें अपनी नाम, पता, फ़ोन नंबर और जो भी डिटेल्स इनमें मांगी गई है वो आपको सही सही भर देनी है और फिर सबमिट कर देना है। सबमिट का बटन दबा देना है, आपका फार्म भरा जाएगा, सबमिट हो जाएगा और जो अधिकारी हैं वो आपका फार्म चेक करेंगे, सभी डिटेल सही होंगी और आप इसके लिए पात्र होंगे तो आपको सब्सिडी मिल जाएगी। जितनी परसेंट सब्सिडी के लिए आप पात्र होंगे उतने परसेंट आपको सब्सिडी मिल जाएगी। तो ये तो थी दोस्तों जानकारी pradhanmantri kisan tractor yojana 2022 के बारे में, जिस पर 90% तक सब्सिडी सरकार द्वारा दी जा रही है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक से भी ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने किसान भाइयों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, ताकि वो सभी इसका फ़ायदा उठा सके। और जल्द ही मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तो तब तक जाने से पहले एक बार फिर से चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए और जो बेल का बटन है उसको भी ऑल पर सेट करते जाइए। तो चलिए दोस्तों, नमस्कार।